नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Rahul real vlog. I hope आप सभी लोग भले चंगे, स्वस्थ व मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त भी होंगे। तो गाइस ये देखिए, ये शिवरात्रि का जो मेरा वीडियो जहाँ तक गया था उसके बाद का ये पार्ट सेकंड है। आप लोग पहले मेरे उस वीडियो को देख लीजिए और उस वीडियो में कुछ इफ़ेक्ट है, कुछ वीडियो क्लिप आ नहीं पाई तो कोई बात नहीं, इसमें मैंने कुछ उसमें के भी पार्ट्स ऐड कर दिए हैं ताकि आप लोगों को देख सकें। और न जाने क्या प्रॉब्लम है एडिटिंग में कि या फिर उसमें अपलोडिंग में हो गया है कि वीडियोस नहीं शो हुआ करती है, मतलब आवाज़ तो आती है पर वीडियो क्लिप जो है नहीं आ पाते हैं। तो कोई बात नहीं, ये देखिए मैं मंदिर पहुंच गया था और वहाँ पे कंटिन्यू पूजा पाठ हो रही थी। और मेरे यहाँ पे बहुत सारे शिवाला मंदिर हैं तो मैं सभी जगह नहीं जा पाया और जितना हो सका थोड़ा सा मैंने चार पांच शिवाला को कवर कर लिया और यानी कवर का मतलब दर्शन कर लिया और आप सभी के साथ ब्लॉगिंग करके शेयर कर रहा हूँ। तो ये जो मंदिर है ना, ये मेरे यहाँ के थाने पे है, यानी थाने के प्रांगण के बाहर ये मंदिर स्थापित की गई है। और यहीं पे हमारे यहाँ की मेन मार्केट है, सब्जी लगती है और मेरे घर से सिर्फ 500 मीटर की डिस्टेंस है, तो यहाँ पे है। और ये मंदिर जो है मनकामेश्वर धाम के नाम से हमारे यहाँ विख्यात है। फिर उसके बाद मैं जो हूँ शिव शक्ति धाम, ये भी पास में ही है, बस स्टॉप के जस्ट सामने, तो मैं वहाँ के भी दर्शन कर लिया। और ये वीडियो जो मैं मंदिर की शो कर रहा हूँ, अगर आप लोग मेरे चैनल के लगातार विजिटर हैं तो आप लोगों को ये वीडियो मेरा ज़रूर देखने को मिला होगा वीडियो में, यानी इस मंदिर के दर्शन। और काफ़ी अच्छी मंदिर है और मंदिर तो सभी अच्छी होती है, पर जो है ना कुछ होती है आस्था, कुछ जगह ज़्यादा भीड़ लगती है और कुछ जगह कम। तो ये देखिए काफ़ी दर्शन करने वाले और पूजा अर्चन करने वाले व्यक्ति लाइन में लगे हुए थे और अपने अपने कतार से पूजा कर रहे थे। और ये जो मंदिर है ना, तालाब के जस्ट किनारे पे स्थापित है, तो बहुत ही अच्छा सा व्यू है और शांति भरा माहौल रहता है, पीसफुल। और मुझे जब भी थोड़ा सा मन होता है तो मैं इस मंदिर में हो आता हूँ और दर्शन कर लेता हूँ।
फिर ये देखिए, मैं उस मंदिर के बाद दूसरे मंदिर में जाता हूँ और प्रसाद ले लेता हूँ। और मैंने तो व्रत नहीं रखा था और सिर्फ़ और सिर्फ ऐसे ही पूजा पाठ करने के बाद खा लिया। और ये देखिए, ये हमारे यहाँ के बस स्टॉप प्रांगण के अंदर ही एक छोटा सा शिवाला है और यहाँ भी लोग जो हैं दर्शन करने के लिए आते जाते रहते हैं। और फिर उसके बाद मैं जो हूँ, मैं भांग यानी ठंडाई पीना स्टार्ट कर देता हूँ, क्योंकि सभी जगह पे ठंडाई बटना स्टार्ट हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा चढ़ गई थी और थोड़ा सा <laughs> कंफर्टेबल नहीं फील हो रहा था मुझे, लेकिन क्या करता, फिर मैं पी लिया और काफ़ी मुझे इंजॉयमेंट हुआ। और भांग पीने के बाद ना अजीब टाइप से मीठा मीठा सा नशा होता है। और अगर मैं बात बताऊं तो हिंदू धर्म का जो ये शिवरात्रि है, इस दिन ऐसी मानता है कि भोलेनाथ और माता पार्वती की जो है शादी हुई थी और इसी दिन उन्होंने वैवाहिक संबंध से मतलब जुड़े थे। तो ये देखिए, बच्चे एक मंदिर में शाम को मैं गया था जहाँ वहाँ पे डांस कर रहे थे और डीजे था, वरना मैं कॉपीराइट क्लेम के चलते आप सभी के साथ सुना देता तो बहुत अच्छा लग रहा था, पर आप लोग ऐसे ही समझ लीजिए। और गाने पे लगातार कंटिन्यू वीडियो बन रहे थे और बच्चे जो हैं फुल एंजॉयमेंट अपना करते जा रहे थे। मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था ये सब देख के और मैं भी आप सभी के साथ शेयर कर दिया। और बताऊं तो इसी दिन माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ का शादी हुई थी, तो उसी के उपलक्ष्य पे लोग जो हैं तरह तरह से इसे मनाते हैं और बारात निकलती है और कहीं कहीं शादी भी करवाई जाती है, यानी जो जैसा होता है जहाँ पे वैसा माहौल। मेरे यहाँ तो बारात वगैरह निकलती है। तो ये देखिए बारात निकल रही थी तो मैं घर में था और थोड़ा सा उस टाइम भांग का नशा भी चढ़ा था, तो कोई बात नहीं, मैं आप सभी के साथ शेयर कर दे रहा हूँ, आप लोग देख लीजिए। ये भोलेनाथ और माता पार्वती की बारात में लोग नाच रहे हैं और डांस रहे हैं, थिरक रहे हैं, एंजॉयमेंट कर रहे हैं। और इसी तरीके से मेरे कंटिन्यू ब्लॉग वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल पे इसी तरह जैसे सपोर्ट देते हैं वैसे ही सपोर्ट देते रहिए। और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है, जैसा भी है आप सबके लोग ठीक है। और अगर मैं बात बताऊं तो मेरे ब्लॉग वीडियो पे एक ब्रिटिश के भैया हैं और जोता फर्नांडिस करके उनका नाम है। तो भैया मतलब मेरे वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते हैं और हमेशा जो है उनके कमेंट में जे कलेक्ट होते रहते हैं और वो हमेशा मेरा फुल वॉच करते हैं। तो थैंक यू जोता फर्नांडिस जी। शायद वो इंग्लैंड के हैं, मुझे कंफर्म तो उनके कंट्री का नाम नहीं पता है, पर ब्रिटिश करके लिखते हैं तो ज़ाहिर सी बात है वहीं के होंगे, इंग्लैंड वगैरह के। तो मुझे क्लियर नहीं पता है और उनकी कुछ लैंग्वेज जो है मुझे समझ में भी थोड़ी सी कम आती है और क्योंकि वो वहाँ पे जो है ना शायद फ्रेंच इंग्लिश बोलते हैं तो मुझे थोड़ा सा अभी नहीं आती है और यही प्रॉब्लम है। तो प्लीज़ भैया इसी तरह अपना कंटिन्यू प्यार एवं सपोर्ट मेरे चैनल को देते रहिए और जो भी गलतियाँ हो तो मुझे बता दिया करिए। आई होप आप सभी को मेरे आज Mahashivratri का पार्ट टू वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा मन होगा तो। और मैं ज़्यादा तो कुछ कहता भी नहीं हूँ फ़िलहाल। तो thanks for watching every all in one and welcome back to my YouTube channel.